हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। और आज क्लास नंबर कितना है? फाइव, ठीक है। और अभी तक जितना भी आपका एग्जाम हुआ है 2018 से लेकर 2019 के बीच में, चाहे वो रे, Railway का एग्जाम हो, Railway का सबसे ज़्यादा हुआ था, ठीक है, Railway का, चाहे वो जेई हो, एलपी हो और RPF and group D, plus क्या है आपका बैंकिंग एंड SSC. इसमें जितना भी आपका general science का क्वेश्चन आया था 2018 से लेकर 2019 के बीच में, वो सारा क्वेश्चन आपको यहाँ पर कवर करा दिया जाएगा, ठीक है। और हर सेट में 40 क्वेश्चन आपको मिलेगा। हर सेट में कितना क्वेश्चन मिलेगा? 40 क्वेश्चन। और अभी तक कितना सेट हो चुका है? चार सेट हो चुका है, ठीक है। फोर सेट आपका कंप्लीट हो गया है और आज आपका सेट फाइव स्टार्ट होगा। तो चलिए इस क्लास स्टार्ट करते हैं। हाँ, क्लास स्टार्ट होने से पहले पेन और पेपर लेकर जरूर बैठ जाए, क्योंकि ये हमारा डेली का रूटीन है, ठीक है। क्लास स्टार्ट होने से पहले पेन और पेपर लेकर बैठना बहुत जरूरी है, चाहे वो मैथ का क्लास हो चाहे साइंस का क्लास हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का क्लास। पहला क्वेश्चन क्या पूछ रहा है? निम्नलिखित में से कौन एक क्षार नहीं है? ऑप्शन क्या दिया है? N H four O H, C two five, C two H five O H और क्या दिया है? N A O H, K O H. N H four O H, C two H five O H, K O H और क्या दिया है? N A O H. तो इसमें क्या बोला है? कौन सा क्षार नहीं है, मतलब कि बेस नहीं है, ठीक है, यानी एसिड हो सकता है या नॉर्मल एलिमेंट हो सकता है। तो आपका N H four O H क्या है? ये आपका क्या है? बेस है। के ओ एच क्या है? ये भी बेस है। और ये क्या है? आपका बेस है, यानी क्षार हम लोग जिसको बोलते हैं, भस्म या क्षार बोलते हैं। तो ये कैसे हम लोग पहचानेंगे? मेटल के साथ आपका क्या होता है? मेटल के साथ आपका हाइड्रोक्साइड होता है, OH जुड़ा होता है। और ये आपका क्या है? ये भी बेस होता है लेकिन वीक बेस होता है। नाइट्रोजन और हाइड्रोजन मिलकर इसको अमोनियम बोलते हैं, अमोनियम हाइड्रोक्साइड। तो अमोनियम हाइड्रोक्साइड भी आपका क्या है? बेस है लेकिन वीक बेस है। और इसमें सी टू एच फाइव आपका क्या है? अल्कोहल, जिसको बोलते हैं इथाइल अल्कोहल। क्या बोलते हैं? इथाइल अल्कोहल, इथाइल अल्कोहल, ये आपका एसिड होता है, ठीक है। तो ऑप्शन क्या है आपका? C two H five, C two H five O H आपका क्या होगा? बेस नहीं होगा, मतलब ये आंसर के अनुसार क्या होगा हमारा? करेक्ट होगा, option number B, C two H five O H. इसको नोट कर लीजिए। अगला क्वेश्चन क्या पूछ रहा है? मानव शरीर में एकमात्र पेशी कौन सी है जो दोनों सिरों पर नहीं जुड़ी होती है? मतलब दोनों सिरों पर, दोनों तरफ से जुड़ा हुआ नहीं होता है, तो ऐसा कौन सा मांसपेशी है? ऑप्शन क्या दिया गया आपका?
ट्राइसेप्स, टंग, बाइसेप्स या क्या दिया है, एडक्टर। तो जीभ जो होता है आपका क्या होता है, दोनों तरफ से नहीं जुड़ा होता, ऑप्शन बी टंग, जीभ। निम्नलिखित में से कौन सा माध्यम के घनत्व में एक ध्वनि तरंग के पूर्ण दोलन के लिए लिया गया समय क्या होता है? यह क्वेश्चन बहुत इजी क्वेश्चन पूछा गया है। क्या पूछा गया मैं आपको अभी बताता हूं। क्वेश्चन ये बोला गया है कि यदि कोई भी एक आपका सर्कुलर मोशन, जैसे कोई भी मोशन होता है, एसएचएम हम लोग मान लेते हैं, सिंपल हार्मोनिक मोशन, अगर कोई वस्तु एक राउंड लगाता है तो एक राउंड लगाने में जितना समय लगता है उसको क्या बोलते हैं हम लोग, टाइम पीरियड बोलते हैं। क्या बोलते हैं, टाइम पीरियड। जैसा मान लिया जाए कि ये आपका क्या एक स्क्वायर है, ठीक है, और यहां से एक बॉडी, एक पर्सन यहां से वॉक करता है, घूम फिर कर ये कहाँ आता है, अपने पोजीशन पे आ जाता है। तो एक राउंड लगाने में जितना समय लगता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, टाइम पीरियड बोलते हैं। क्या, टाइम पीरियड, टाइम पीरियड, और उसको कैपिटल टी से डिनोट करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जितना भी ऑप्शन दिया गया है, टाइम पीरियड आपको समझ में आया क्या होता है, एक राउंड लगाने में मतलब एक चक्कर लगाने में जितना भी समय लगता है उसको क्या बोलते हैं, टाइम पीरियड बोलते हैं। फ्रीक्वेंसी क्या होता है, एक सेकंड में, यानी एक सेकंड में जितना भी वो राउंड लगाता है वो उसका क्या होता है, फ्रीक्वेंसी होता है। वेवलेंथ आपको मालूम है क्या होता है, दूरी होता है। दूरी को हम लोग क्या बोलते हैं, वेवलेंथ बोलते हैं एसएचएम में। और एम्पलीट्यूड भी आपका क्या होता है, दूरी होता है, लेकिन मैक्सिमम एम्पलीट्यूड, मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, एम्पलीट्यूड कहलाता है, ठीक है। तो एम्पलीट्यूड और वेवलेंथ में ज्यादा डिफरेंस नहीं है, मैक्सिमम वेवलेंथ क्या होता है आपका, एम्पलीट्यूड होता है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, टाइम पीरियड। 163 क्वेश्चन नंबर कितना, 163, ऑप्शन नंबर क्या होगा, ए, टाइम पीरियड, ठीक है, जिसको हम लोग समय अवधि भी कहते हैं। मानव शरीर में पिट्यूटरी ग्रंथि कहां पर पाया जाता है? Near the spleen, at the base of brain, on the top of kidney, और क्या दिया है, इन द इंटेस्टाइन। तो मानव शरीर में पिट्यूटरी ग्लैंड कहां पाया जाता है, जिसे हम लोग मास्टर ग्लैंड ग्लैंड्स कहते हैं, on the base of the brain, ठीक है, option B, at the base of brain, base of brain, मस्तिष्क के आधार पर यह पाया जाता है, मस्तिष्क के आधार पर। इसे हम लोग क्या बोलते हैं, मास्टर ग्लैंड कहते हैं। ऑप्शन नंबर क्या है आपका, बी है। Gas leaked during Bhopal tragedy, Bhopal tragedy में कौन सा गैस लीक हुआ था? तो ये बहुत हर बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछ दिया जाता है, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो क्या हुआ था, मिथाइल आइसोसाइनाइड लीक हुआ था, option A methyl isocyanide, methyl isocyanide ये आपका क्या हुआ था, लीक हुआ था भोपाल ट्रेजेडी में, भोपाल में, ठीक है।
मशरूम आपका एक तरह का क्या है? मशरूम स्लाइम मोल्ड है, फंग, फंगस है, ये एनिमल है या प्लांट्स है? तो मशरूम क्या है हमारा? एक तरह का कवक है, फंगस, ऑप्शन बी। मशरूम क्या होता है? फंगस होता है, जिसे हम लोग कवक कहते हैं। और सभी को मालूम है मशरूम कैसा दिखता है, छतरी की तरह दिखता है, ठीक है। मशरूम कैसा दिखता है? छतरी की तरह दिखता है, इस टाइप का रहता है आपका। अगला क्वेश्चन क्या पूछ रहा है? आर्किमिडीज ने आर्किमिडीज सिद्धांत की खोज के लिए क्या निर्धारित किया था? तो एक यूट्यूब में आप देखेंगे तो वहां पे आपको वीडियो मिल जाएगा, ठीक है। एक किंग था, वहां पे बताया गया था कि किंग्स क्राउन जो होता है, किंग्स क्राउन, राजा का मुकुट, वो सोना का है या नहीं है उसे पहचाना गया था, ठीक है। तो प्यूरिटी ऑफ गोल्ड पहचाना गया था, ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर होगा, purity of gold, purity of gold of king's crown. ये थ्योरी बहुत लंबा है इसलिए मैं आपको शॉर्टकट में बताता हूँ क्या हुआ था। ये गोल्ड का प्यूरिटी कैसे मापा जाता है? डेंसिटी से मापा गया था। उस समय आप यहाँ पे देखा गया था कि मास भी सेम मिल रहा है और क्या है, वॉल्यूम भी सेम है, लेकिन डेंसिटी क्या होता है, सबका अलग अलग होता है, ठीक है। अगर मान लिया जाए आपको एक तरफ मैं सिल्वर देता हूँ, ठीक है, और एक तरफ क्या देता हूँ, गोल्ड देता हूँ, लेकिन आपको मालूम नहीं है कौन सिल्वर है कौन गोल्ड है, दोनों का मास क्या है, सेम है, दोनों का मास क्या है, सेम है, ठीक है, और दोनों का वॉल्यूम भी क्या है, सेम है, लेकिन बताना है कि ये सिल्वर है ये गोल्ड है, तो कैसे बताएंगे आप लोग, डेंसिटी से बताएंगे। तो इसमें यही चीज लागू किया गया था, डेंसिटी सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। डेंसिटी से किसी भी मटेरियल का पता चल जाता है कि वो मटेरियल क्या है, ठीक है, चाहे वो पानी हो, चाहे वो सोना हो, चाहे वो सिल्वर हो, कोई भी चीज हो। तो ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर होगा। मानव कान के किस भाग को प्राप्त ध्वनि के अनुसार कंपन होता है? कान के कौन से भाग में वाइब्रेशन होता है ध्वनि के कारण? तो टेम्पेनिक मेम्ब्रेन, ठीक है, option D tympanic membrane, tympanic membrane, tympanic membrane. गठिया एक तरह की बीमारी है जो प्रभावित करती है, तो गठिया किस चीज को प्रभावित करती है? ऑप्शन क्या दिया गया है, जॉइंट्स यानी जोड़ों, किडनी, ब्रेन या लंग्स। तो किसको प्रभावित करती है? जॉइंट्स, ठीक है, ऑप्शन ए जॉइंट्स को प्रभावित करती है। जोड़्स को, जो मुड़ा हुआ भाग होता है, जोड़ो भाग होता है जिसको हम जॉइंट्स बोलते हैं, उसको ज्यादा प्रभावित करती है। डिटर्जेंट आपका क्या है? सोपलेस सोप, कार्बोलिक सोप या सॉफ्ट सोप या हार्ड सोप। तो डिटर्जेंट आपका क्या होता है, उसको हम लोग सोपलेस सोप बोलते हैं, सोपलेस सोप, सोपलेस सोप, ये डिटर्जेंट का ही डेफिनेशन है, ठीक है, साबुन रहित साबुन। ऑप्शन क्या दिया है? ऑप्शन ए। सामान्य श्वसन के दौरान प्रेरित और सामान्य होने वाली हवा की मात्रा को निम्न के रूप में जाना जाता है। किस रूप में जाना जाता है? Tidal volume, vital capacity, minute volume या रेसिडुअल वॉल्यूम। तो टाइडल वॉल्यूम, ठीक है, ज्वार की मात्रा, ऑप्शन ए टाइडल वॉल्यूम के नाम से जाना जाता है, टाइडल वॉल्यूम। ये सभी क्वेश्चन बहुत ईजी है, ये सब क्वेश्चन में आपको कॉन्सेप्ट नहीं लगाना, ठीक है, एक बार पढ़ना है, दो बार पढ़ना है, ये आपको याद हो जाएगा, ठीक है, ये सब क्वेश्चन आपको बहुत जल्दी याद हो जाएगा। समुद्र की गहराई निर्धारित करने के लिए किस तकनीक का उपयोग किया जाता है? पानी के नीचे पहाड़ी, घाटी या पनडुब्बी, किसी भी चीज का पता लगाया जाता है। क्या दिया है? इंफ्रासाउंड, साउंड एब्जॉर्प्शन, सोनार या एमआरआई। तो किसका उपयोग किया जाता है? जब इंस्ट्रूमेंट एंड मेजरमेंट आपको पढ़ाया गया था तो वहां पे ये चीज बता दिया गया था, ठीक है, सोनार का उपयोग किया जाता है, S O N A R, sonar. और इसका आपका एक फुल फॉर्म भी होता है, क्या होता है आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं, सोनार का फुल फॉर्म क्या होता है। ऑप्शन क्या दिया गया है? सी। इनमें से कौन सा एक जीवाश्म ईंधन है, कौन सा एक फोसिल फ्यूल है? कोयला, बायोगैस, शराब या लकड़ी। तो क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? बहुत इजी क्वेश्चन है, क्या होगा? फोसिल फ्यूल कोयला, ऑप्शन ए कोल। निम्न में से कौन सा एक कमजोर क्षार है, यानी वीक बेस पूछा गया है। तो sodium hydroxide, calcium hydroxide, ammonium hydroxide या पोटेशियम हाइड्रोक्साइड। तो कैसे पता करेंगे? तो NH4OH आपका क्या होता है? NH4 ये क्या होता है? वीक बेस होता है, वीक बेस मतलब कमजोर क्षार। यहां पे ऑप्शन में कोई भी एसिड नहीं दिया गया, ठीक है, चारों आपका क्या है? बेस है, लेकिन वीक पूछा गया है तो क्या होगा? NH4OH होगा। अब कैसे होगा? पहला ऑप्शन में क्या दिया है? NaOH, ठीक है, ऑप्शन पहला दिया था NaOH, फिर दिया था KOH और क्या दिया था? CaOH twice. तो ये सभी क्या है? सोडियम, पोटेशियम और कैल्शियम आपका क्या होता है? मेटल होता है। तो मेटल के साथ यदि हाइड्रोक्साइड ऐड हो तो वह स्ट्रॉन्ग बेस कहलाता है, ठीक है, स्ट्रॉन्ग बेस कहलाता है। और हम लोग कभी भी स्ट्रॉन्ग बेस या वीक बेस कहेंगे, यानी स्ट्रॉन्ग बेस और वीक बेस, तो किसी को कंपैरिजन में कहा जाता है, ठीक है। तो इन तीनों के कंपैरिजन में ये वीक है, अगर इन तीनों का कंपैरिजन किया जाए तो इसमें आपका अलग अलग आ जाएगा, ठीक है, सबका मान अलग अलग होता है। तो इन तीनों से इसका कंपैरिजन किया गया है तो ये आपका क्या होता है? वीक बेस होता है। यहाँ पे आपका मेटल नहीं है, अमोनियम हाइड्रोक्साइड है। तो ऑप्शन नंबर क्या होगा आपका? C, option C, ammonium hydroxide. Exam में आपका नाम से भी आ सकता है, ठीक है। यहाँ पे सूत्र दिया गया है, केमिकल फार्मूला डायरेक्ट नाम दे सकता है। क्या होगा? Ammonium hydroxide, ammonium hydroxide. Ammonium sulphate के साथ प्रतिक्रिया करने पर बेरियम क्लोराइड, बेरियम सल्फेट और अमोनियम सल्फेट बनाता है, ठीक है, अमोनियम क्लोराइड बनाता है। तो निम्नलिखित में से ये कौन सा रिएक्शन है? ये क्वेश्चन बहुत लोगों का कंफ्यूजन होता है, ठीक है, कैसे हम लोग पता करेंगे? ऑप्शन क्या दिया है? अमोनियम सल्फेट के साथ, तो हम लोग अमोनियम सल्फेट लिखेंगे, ठीक है, अमोनियम सल्फेट। और क्या दिया गया है? अमोनियम सल्फेट के साथ बेरियम क्लोराइड, बेरियम क्लोराइड। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा आपका? ऑप्शन बी, ठीक है, प्रिसिपिटेशन रिएक्शन। कैसे होगा मैं आपको अभी बताता हूं। प्रिसिपिटेशन रिएक्शन, जब हम लोग दो सॉल्ट लेंगे, क्या लेंगे? दो सॉल्ट, टू सॉल्ट, दो सॉल्ट, यानी ये एक्वस में होना चाहिए, ठीक है। मतलब एक्वस का मतलब क्या होता है? पानी में घुलनशील होना चाहिए। दो सॉल्ट लेंगे वो घुलनशील होना चाहिए, ठीक है, ये घुलनशील होना चाहिए। जब ये पानी में सोल्यूबल होगा तो ये एक है और ये एक है, जब ये दोनों रिएक्शन करता है तो आपस में क्या होता है? किसी नए प्रोडक्ट का निर्माण करता है। तो वहां पे भी एक आपका एक सॉल्ट का निर्माण करता है और एक अदर्स का निर्माण करता है, ठीक है, किसी भी चीज का निर्माण करता है। तो क्या होता है, वो जो सॉल्ट का निर्माण होता है वो क्या होता है? पीपीटी के फॉर्म में आता है। पीपीटी, पीपीटी का मतलब क्या होता है? प्रिसिपिटेट, ठीक है, क्या बोलते हैं? प्रिसिपिटेट। वहीं से ये रिएक्शन आया है, मतलब ये पानी में क्या होता है? अघुलनशील होता है। क्या होता है? अघुलनशील, इनसोल्यूबल होता है, इसीलिए इसे प्रिसिपिटेशन रिएक्शन कहा जाता है, ऑप्शन बी, ठीक है। ये इसको आप लोग नोट कर ले, बहुत इंपॉर्टेंट है। बेरियम सल्फेट और अमोनियम क्लोराइड बनाता है। तो बेरियम सल्फेट क्या होता है आपका? पानी में अघुलनशील होता है, पीपीटी होता है बेरियम सल्फेट, इसीलिए इसे प्रिसिपिटेशन रिएक्शन कहा जाता है। निम्नलिखित में से कौन कुनैन के लिए एक स्रोत है? कुनैन कहां से प्राप्त किया जाता है? सिनकोना, नीम, बांस या टीक। कहां से प्राप्त किया जाता है सिनकोना? कुनैन सिनकोना से प्राप्त किया जाता है, ठीक है। बहुत पहले से हम लोग पढ़ते आ रहे हैं कि कुनैन कहां से प्राप्त होता है? सिनकोना से प्राप्त होता है। सिनकोना सेवन एट क्लास का ये क्वेश्चन है, ठीक है। कुनैन, सिनकोना, मतलब ये एक दूसरे से हम लोग नाम हम लोग को याद हो गया। अगर कुनैन बोलेंगे तो सिनकोना अपने आप आ, आ जाता है, ठीक है। तो ये बहुत इजी क्वेश्चन है। ऑप्शन क्या होगा? ए। कुनैन कहाँ से प्राप्त होता है? सिनकोना से प्राप्त होता है। बहुत इजी क्वेश्चन है।
लाइम वाटर का रासायनिक नाम क्या है? लाइम वाटर का रासायनिक नाम क्या होता है? आप लोग कमेंट करके बताएं। लाइम वाटर का मतलब क्या होता है? कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है। अब कैल्शियम हाइड्रोक्साइड हम लोग तो फार्मूला देखिए ऐसा होता है, सी ए ओ एच टू आई, इसको हम लोग क्या बोलते हैं? लाइम वाटर, लाइम वाटर कहते हैं, ठीक है। इसका नाम क्या होता है? Calcium hydroxide, calcium hydroxide. Option number कितना दिया गया है? कैल्शियम हाइड्रोक्साइड ऑप्शन डी दिया गया है, ऑप्शन डी। हाइड्रोजन के आइसोटोप्स ड्यूटेरियम में है, मतलब कितना इलेक्ट्रॉन और कितना प्रोटॉन होता है, आपको चार ऑप्शन दिया गया है। तो पहले आप इसको सॉल्व करके देख लें, ठीक है, कि हाइड्रोजन के आइसोटोप्स ड्यूटेरियम में कितना प्रोटॉन, कितना न्यूट्रॉन और कितना इलेक्ट्रॉन होता है। उसके बाद आप लोग ऑप्शन चेक करें, ठीक है। यहाँ पे कंफ्यूजन बहुत होता है। तो ड्यूटेरियम पूछा गया है ना, हाइड्रोजन का आइसोटोप्स, हाइड्रोजन आइसोटोप्स जिसको हम लोग समस्थानिक भी कहते हैं, तो ड्यूटेरियम दिया गया। तो ड्यूटेरियम को हम लोग ऐसे लिखते हैं, मास नंबर कितना होगा यहाँ पे? दो हो जाएगा, एटॉमिक नंबर वन रहेगा, ठीक है। ये ड्यूटेरियम है, तो जो नीचे वाला रहता है वो क्या होता है? प्रोटॉन होता है और इलेक्ट्रॉन होता है। तो प्रोटॉन कितना है? एक है। यहाँ पे इलेक्ट्रॉन ऑप्शन में नहीं दिया गया तो उसको नेग्लेक्ट करते हैं। प्रोटॉन कितना? एक है। और न्यूट्रॉन कितना है? तो न्यूट्रॉन कैसे निकालते हैं? दो में से एक को कैंसिल करते हैं, तो कितना आ गया? एक आ गया। मतलब आपका एक प्रोटॉन और एक क्या है? न्यूट्रॉन। तो ऑप्शन क्या दिया गया है? वन प्रोटॉन और, और क्या दिया है? वन न्यूट्रॉन। ऑप्शन बी दिया गया है, option B, one proton and one neutron. P से हम लोग प्रोटॉन को डिनोट करते हैं और एन से न्यूट्रॉन को डिनोट करते हैं। गैस अणुओं की गतिज ऊर्जा सीधा समानुपातिक होता है या अनुपातिक होता है, मतलब डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। तो किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है? एटमॉस्फेरिक प्रेशर यानी वायुमंडलीय दबाव, both temperature and pressure, pressure and temperature. तो सेम सिमिलर तरह का ऑप्शन दिया गया है, लेकिन किसी एक के ऊपर ये सेटिस्फाई होगा, ठीक है। तो काइनेटिक एनर्जी, काइनेटिक एनर्जी को हम लोग क्या लिखते हैं? हाफ एम वी स्क्वायर। मालूम है सभी को क्या होता है? हाफ एम वी स्क्वायर होता है फार्मूला। तो काइनेटिक एनर्जी किसी भी मॉलिक्यूल्स का कैसे बढ़ता है? टेम्परेचर से, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है टेम्परेचर। यदि हम लोग तापमान को बढ़ा देंगे तो क्या होगा? किसी भी कंटेनर में अगर मान लिया जाए गैस लिया गया है, मॉलिक्यूल्स है, तो इसका वेलोसिटी क्या होगा? बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है, हाई हो जाएगा। यदि इसको टेम्परेचर बढ़ा दिया जाए, मतलब हीटअप कर दिया जाए, तो इसका एनर्जी भी क्या होगा? हाई हो जाएगा। जब वेलोसिटी हाई होगा तो वेलोसिटी का फार्मूला क्या, वेलोसिटी जब हाई होगा आपका तो काइनेटिक एनर्जी भी क्या होगा? ऑटोमेटिक हाई हो जाएगा, क्योंकि काइनेटिक एनर्जी वेलोसिटी के ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। तो ऑप्शन क्या होगा आपका? D, temperature, option D temperature.
विटामिन सी का प्राकृतिक स्रोत है, यानी natural source of vitamin C पूछा गया है। एप्पल, उसके बाद क्या है, स्पिनच, पालक, और क्या दिया गया है, स्पाइनस गुआवा या एंड ऑल ऑफ दिस। तो यहाँ पे पर्टिकुलर सोर्स नहीं पूछा गया, ठीक है। जैसे आंवला दिया होता यदि ऑप्शन में ऑल ऑफ दिस के जगह डी में आपका आंवला होता तो हम लोग सबसे पहले आंवला को क्या करते हैं, टिक आउट करते हैं। लेकिन यहाँ पे नेचुरल सोर्स पूछा गया, मतलब कि सामान्य रूप से, तो सामान्य रूप से सभी में पाया जाता है, ठीक है। तो ऑल ऑफ दिस आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑल ऑफ एबव जो भी बोल सकते हैं सभी में पाया जाता है, ठीक है। क्वेश्चन को पढ़ना बहुत जरूरी है, नेचुरली पूछा गया है, पर्टिकुलर स्रोत नहीं पूछा गया है कहाँ से पाया जाता है। अगर ऐसा पूछा तो हम लोग आंवला को टिक आउट करेंगे, लेकिन ऑप्शन में क्या था, आंवला नहीं दिया गया था। अगला क्वेश्चन क्या पूछा है, बहुत इजी क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन ए से भरपूर होता है? तो आपका एसिड बेस का क्लास भी दिया गया था, विटामिन के ऊपर भी क्लास दिया गया था, तो वहां से आप विटामिन के स्रोत जितना भी बताया गया था उसको देख सकते हैं, ठीक है। तो क्या होगा, प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा वहां पे विटामिन का क्लास। किसमें पाया जाता है विटामिन ए? गाजर में। विटामिन ए कहाँ पाया जाता है? गाजर में, यानी कैरेट में, ठीक है। और विटामिन ए के कमी से कौन सा रोग होता है? नाइट ब्लाइंडनेस, नाइट ब्लाइंडनेस होता है, ठीक है, जिसको हम लोग हिंदी में रतौंधी भी कहते हैं। ये विटामिन ए के कमी से होता है। तो हमारे साथ करेक्ट आंसर क्या होगा? बी, कैरोट, गाजर। इसको भी आप लोग नोट कर लीजिए। हड्डियों के लिए कौन सा खनिज आवश्यक है? तो हम लोग शुरू से सुनते आ रहे हैं हड्डी के लिए सबसे ज्यादा क्या होता है? कैल्शियम। हर हमेशा मतलब कोई भी ऐड देखेंगे तो क्या होगा, कैल्शियम का नाम हमेशा आता है। तो ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है, कैल्शियम। हड्डी को मजबूत करने के लिए किसका ज्यादा जरूरत होता है? तो कैल्शियम का होता है। चाहे वह टूथपेस्ट हो, चाहे वो किसी भी चीज हो, मिल्क हो, हमेशा हम लोग कैल्शियम का यूज करते हैं, ठीक है, हड्डी को मजबूत करने के लिए। ऐड में हमेशा कैल्शियम नाम ही आता है, तो ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर होगा, कैल्शियम। एक पीरियड में तत्वों को किस क्रम में सजाया जाता है, यानी रखा जाता है? इक्वल चार्ज इन न्यूक्लियस से decreasing charge in nucleus, increasing charge, या क्या दिया गया है, कांस्टेंट चार्ज, मतलब सामान्य। तो जब हम लोग एक पीरियड में एलिमेंट को रखते हैं पीरियोडिक टेबल में, तो क्या होता है, एटॉमिक नंबर बढ़ता है। एटॉमिक नंबर बढ़ता है तो क्या होता है, प्रोटॉन की संख्या भी बढ़ जाता है। एटॉमिक नंबर इंक्रीज होता है तो प्रोटॉन भी क्या होता है, इंक्रीज होता है। जब प्रोटॉन इंक्रीज होता है तो न्यूक्लियस क्या होगा, न्यूक्लियस का चार्ज इंक्रीज होगा। तो ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर होगा, इंक्रीजिंग, ठीक है, increasing the nucleus charge, nucleus charge.
निम्नलिखित में से कौन सा आहार फाइबर में समृद्ध है? कौन सा आहार है? आइसक्रीम, व्हाइट ब्रेड, एप्पल्स या नूडल्स? तो क्या होगा? ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर होगा, एप्पल्स, सेव। ठीक है, option C, option C apple, सेव। पौधे में चीनी का सामान्य परिवहन रूप क्या है? ग्लूकोज, गैलेक्टोज, सुक्रोज या फ्रुक्टोज? पौधे में पूछा गया सामान्य रूप तो सुक्रोज होगा, ऑप्शन सी सुक्रोज। इनमें से कौन सा एक ऑप्टिकल लेंस नहीं है? पेरिस्कोप, दूरबीन, माइक्रोस्कोप या स्टेथोस्कोप? तो कौन सा एक दूरबीन नहीं है? तो सब में स्कोप है, तो ऐसा नहीं है कि वो दूरबीन होगा। स्टेथोस्कोप क्या होता है? दूरबीन नहीं होता। इसका यूज कौन करते हैं? डॉक्टर करते हैं, ऑप्शन डी स्टेथोस्कोप। ठीक है, ये एक तरह का क्या होता है? दूरबीन नहीं होता है, टेलीस्कोप नहीं है। ये क्या आपका ऑप्टिकल लेंस नहीं है। जल धारण क्षमता सबसे ज्यादा किस मिट्टी में होती है? दोमट मिट्टी, चिकनी मिट्टी, सिल्ट मिट्टी या रेतीली मिट्टी यानी सैंड सॉइल। तो सबसे ज्यादा किसमें होता है आपका? क्ले सॉइल, चिकनी मिट्टी में, ऑप्शन बी। चिकनी मिट्टी में सबसे ज्यादा जल धारण करने की क्षमता होती है। ये हम लोग सेवन एट से ही पढ़ते आ रहे हैं, क्ले सॉइल। रात में तारा का टिमटिमाना किस कारण होता है? वायुमंडलीय अपवर्तन के कारण, प्रकाश का फैलना, प्रकाश का परावर्तन या प्रकाश का बिखराव। तो किसके कारण होता है? एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन, वायुमंडलीय अपवर्तन के कारण ऐसा होता है। ठीक है, ऑप्शन ए एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन के कारण तारा क्या होता है? टिमटिमाते हैं। एक वस्तु का द्रव्यमान दोगुना होने पर दोनों वस्तुओं के बीच गुरुत्वाकर्षण बल का मान क्या होगा? तो ऑप्शन नहीं देखना है, पहले हम लोग को उसको जब न्यूमेरिकल वाला कोई भी सवाल आए, क्वेश्चन आए, तो पहले सॉल्व करके देखना है। तो फोर्स बराबर क्या होता है? हम लोग नॉर्मली जानते हैं G M one M two by R square, ये होता है। ठीक है, तो क्या बोला है? किसी भी एक बॉडी का मास डबल कर दिया गया है, तो मान लीजिए हम इसका मास डबल कर दिया गया है, तो G two M one M two by R square, तो हम इसको क्या लिख सकते हैं? टू इंटू ये लिख सकते हैं, मतलब टू एफ। तो क्या हो गया? डबल हो गया। ठीक है, एक वस्तु का मास अगर डबल करे तो फोर्स क्या होगा? डबल हो जाएगा। यदि दोनों वस्तु का मास डबल करेंगे तो क्या होगा? फोर, चार गुना हो जाएगा। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? The force of gravitation is double, option A आपका करेक्ट आंसर होगा। The force of gravitation is double.
इनमें से कौन यौन संचारित हत्यारा बीमारी, मतलब उनमें से कौन सेक्सुअली ट्रांसमिटेड किलर डिजीज है? तो क्या होगा? एड्स, ठीक है। इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? Option D, option C, AIDS. और एड्स डे कब मनाया जाता है? एक दिसंबर, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम में पूछा जाता है। जब धातु एसिड के साथ प्रतिक्रिया करता है तो इनमें से कौन सी गैस आमतौर पर उत्पन्न होती है? तो धातु जब एसिड के साथ प्रतिक्रिया करता है तो क्या होता है? तो एसिड नॉर्मली लेते हैं HCl, कोई भी धातु लेते हैं सोडियम, तो रिएक्शन करेगा तो क्या होगा? NaCl बनेगा और क्या होगा? हाइड्रोजन आपका मुक्त हो जाएगा। तो हाइड्रोजन इसका करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन ए हाइड्रोजन। निम्नलिखित में से कौन सी एक लेगुमिनस पौधा है? ठीक है, टमाटर, गोभी, आलू या मटर। तो लेगुमिनस पौधा कौन सा होता है इसमें से, जिसे हम लोग पी बोलते हैं, क्या पी? मटर। ये क्या है? लेगुमिनस पौधा है, ठीक है, ऑप्शन डी मटर। वेसिली बैक्टीरिया है जो आकार में क्या होता है? वेसिली बैक्टीरिया आकार में किस तरह का होता है? ठीक है, तो रॉड शेप्ड होता है, कॉमा शेप्ड या स्फेरिकल या स्पाइरल। तो रॉड शेप्ड होता है, ऑप्शन ए रॉड शेप्ड, मतलब छड़ के तरह होता है, ठीक है, रॉड शेप्ड होता है। निम्नलिखित में से किसमें तुलनात्मक रूप से उच्च विद्युत प्रतिरोध है और सर्किट में वर्तमान मतलब धारा को कम करने के लिए उपयोग किया जाता है? तो करंट को कम करने के लिए किस चीज का उपयोग किया जाता है? रजिस्टर, मतलब रेजिस्टेंस। तो रेजिस्टेंस तो क्या होता है? उस प्रोसेस का नाम है रेजिस्टेंस, हम लोग क्या बोलेंगे? रजिस्टर बोलेंगे, ठीक है, option C resistor. Resistor, resistor में ही रेजिस्टेंस होता है, ठीक है, ऑप्शन सी। कारों, ट्रकों और बुलडोजरों के टायर को ऐसा बनाया जाता है कि उसके जो टायर होते हैं क्या होते हैं, बहुत फ्रिक्शन होते हैं, मतलब फ्रिक्शन ज्यादा होगा तो क्या होगा, फ्रिक्शन ज्यादा होगा तो अच्छा से पकड़ होगा, ठीक है, क्या होगा, मजबूती से पकड़ होगा। फ्रिक्शन कम हो गया तो क्या होगा, स्लाइड हो जाएगा। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, to increase friction and to a give better grip. क्या है, बेटर ग्रिप, अच्छा से पकड़ देने के लिए, ठीक है। तो ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर होगा, to increase friction and to give a better grip to them on the road, option D.
घर्षण को बढ़ाने के लिए और सड़क पर उन्हें बेहतर पकड़ देने के लिए, ठीक है। आपको करेक्ट आंसर ऑप्शन डी होगा, आप लोग देख लीजिए, देख सकते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा तत्व सी प्रतीक द्वारा दर्शाया जाता है? तो यहाँ पे हिंदी में आप लोग करेक्ट कर लीजिएगा, सी नहीं होगा, ठीक है, एस आई होगा, एस आई ऑप्शन देख सकते हैं, इंग्लिश में ट्रांसलेट किया गया एस आई। इससे कौन सा एलिमेंट दर्शाया जाता है? तो सिलिकॉन, ऑप्शन सी सिलिकॉन दर्शाया जाता है। और इसके साथ साथ आप लोग कमेंट करके बता दीजिए कि सिलिकॉन कौन से पीरियड, कौन से ग्रुप और कितना एटॉमिक नंबर इसका होता है, कौन से ब्लॉक में पाया जाता है। इनमें से किस चिकित्सा उपकरण में आमतौर पर एक धातु की सुई लगी होती है? तो एक नीडल किसमें लगा होता है? धातु का नीडल सुई किसमें लगा होता है? सिरिंज में लगा होता है, सभी को मालूम है, ऑप्शन बी सिरिंज, सिरिंज में लगा होता है। आवर्त सारणी के किस तरफ फिलिंग द ब्लैंक्स दिया गया है, किस तरफ सल्फर और क्लोरीन जैसे गैर धातु मतलब नॉन मेटल पाई जाती है? तो पीरियोडिक टेबल के किस साइड पाया जाता है? Right hand side, zigzag, middle, left hand side. तो राइट हैंड साइड, ठीक है, इस साइड क्या होता है? पी ब्लॉक होता है, ये राइट हैंड साइड है, तो पी ब्लॉक कहां पर होता है? राइट हैंड साइड में, तो राइट हैंड साइड इसका करेक्ट आंसर होगा, राइट हैंड साइड, ठीक है। और यहाँ पे जिगजैग दिया गया है, तो जिगजैग का मतलब होता है ये पोर्शन, ये पोर्शन, तो जिगजैग में आपका क्या होता है? मेटालॉइड्स पाया जाता है, ठीक है, इसको भी आप लोग नोट कर लीजिएगा। जिगजैग में, जिगजैग में मेटल, मेटलॉइड्स पाया जाता है, मेटलॉइड्स जिसे हम लोग उपधातु कहते हैं। और ये राइट हैंड साइड में क्या पाया जाता है? Non metal. Right hand side में आपका तीनों पाया जाता है, नॉन मेटल, मेटल और मेटलॉइड्स। लेकिन इस क्वेश्चन के लिए आंसर क्या होगा आपका? ऑप्शन ए। ये मैं आपको एक्स्ट्रा बता रहा हूं, ठीक है, इसको नोट कर लीजिएगा। जिगजैग पाथ ऐसा होता है, पीरियोडिक टेबल का थ्योरी वाला क्लास में बताया गया है, यहाँ पे मेटलॉइड्स पाया जाता है, मेटलॉइड्स। निम्नलिखित में से किसका उपयोग अस्पतालों में घाव और सीरिंज को स्टरलाइज करने के लिए एक एंटीसेप्टिक के रूप में उपयोग किया जाता है? तो इथाइल अल्कोहल। किसका उपयोग किया जाता है? Ethyl alcohol, option C. बहुत बार हम लोग ये क्वेश्चन देख चुके हैं, ठीक है, इथाइल अल्कोहल का उपयोग किया जाता है। और आज का last question, jaundice is a disease of the lungs, heart, eye या लीवर। जॉन्डिस कहां पर होता है? लीवर। ऑप्शन क्या होगा? डी, लीवर, यकृत में, ऑप्शन डी लीवर, ठीक है, धन्यवाद।